नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Dharma Sanmarg. जब शनिवार के दिन अमावस्या तिथि पड़ती हो तो उसे शनि अमावस्या या शनिचरी अमावस्या कहते हैं। और इस बार फाल्गुन महीने की कृष्ण पक्ष की आखिरी अमावस्या चूँकि शनिवार के दिन है, इसलिए इस अमावस्या का महत्व और भी बढ़ गया है। अगर हम धार्मिक दृष्टिकोण से भी देखें तो अमावस्या तिथि बहुत खास होता है और जिस जब शनिवार के दिन अमावस्या हो तो इसका प्रभाव सूर्य ग्रहण से भी कहीं ज़्यादा होता है, इसीलिए तमाम प्रयोग इस दिन किए जाते हैं। शनिदेव को प्रसन्न करने के लिए, उनकी कृपा पाने के लिए एक बहुत ही बेहतरीन दिन है। शनि की साढ़े साती ढैया से मुक्ति पाने के लिए भी इस दिन प्रयोग किए जाते हैं। शनि ग्रह की शांति का उपाय करने से शनि ग्रह के शुभ फल भी मिलते हैं और उनके जीवन में जो शनिदेव का दुष्प्रभाव है आपके जीवन पर, उससे भी शांति मिलती है। इस बार चूँकि जो अमावस्या तिथि है वो 13 मार्च 2021 की दोपहर तीन बजकर बावन मिनट तक है और चूँकि उदया तिथि है इस दिन, इसीलिए फाल्गुन अमावस्या या शनि अमावस्या आज के दिन मनाई जाएगी। अब इस बार चार ग्रहों का विशेष संयोग भी बन रहा है। सूर्य, चंद्रमा, बुध, शुक्र चारों एक साथ कुंभ राशि में हैं। कुंभ राशि जो शनिदेव की राशि है और यहाँ पर चतुर्ग्रही युति का योग बनता है। अब इसके अलावा जो अमावस्या तिथि है इसको दर्श अमावस्या की श्रेणी में रखते हैं और सुबह से शाम तक अपनी तिथि के अनुसार तमाम गोचर होता है। अब इस दिन पितृदोष, काल सर्प दोष, विष योग, अमावस्या दोष, शनि की ढैया, शनिदेव की साढ़े साती और शनि की महादशा की शांति के उपाय किए जाएं तो बहुत अच्छा होता है, उत्तम होता है। इस दिन शनिदेव के शिला का अभिषेक करने का विधान है। अब जिन राशियों पर अभी शनिदेव की साढ़े साती चल रही है वे हैं धनु राशि वाले के उतरती साढ़े साती, मकर वालों की छाती पे चल रही है और जो कुंभ वाले हैं उन पर चढ़ती हुई साढ़े साती। जिन पर ढैया चल रही है वो है मिथुन राशि वाले और तुला वाले। अब इस शनिदेव की अमावस्या के दिन अगर विधि विधान से शनिदेव को मनाएं तो शनिदेव जल्दी प्रसन्न होते हैं और अशुभता दूर होता है। अब धनु, मकर, कुंभ और मिथुन, तुला, इनके जीवन में ज़्यादा कष्ट है तो ज़रूर आपको उपाय करना चाहिए। वैसे बाकी राशियों को भी इनको मनाकर ही रखना चाहिए। इनको प्रसन्न करने के लिए जो सर्वश्रेष्ठ मंत्र है वो है ओम शं शनैश्चराय नमः, जो कि हर कोई जानता है। लेकिन इनका एक और मंत्र है और वो है ओम प्रांग प्रींग प्रोंग सह शनैश्चराय नमः। तो आप जब भी शनिदेव के मंत्र को जप करें, शाम के वक्त करें या अंधेरा होने के बाद करें, तो आपको इसके ज़्यादा बेहतर फल मिलते हैं।
क्योंकि शनि अमावस्या के दिन शिव जी और हनुमान जी की भी पूजा करने का विधान है, क्योंकि शनिदेव महाराज जो हैं वो शिव जी को अपने आराध्य मानते हैं और हनुमान जी के भक्तों को ऐसा वरदान है कि शनिदेव परेशान नहीं करते। तो ऐसे में उनकी आराधना करने से भी शनि दोष से मुक्ति मिलता है। चूँकि शनि अमावस्या है तो पीपल के पेड़ की पूजा जरूर होगी, पर ध्यान रहे पीपल के पेड़ से पत्ते वगैरह मत तोड़िएगा। और इस दिन पीपल के वृक्ष के नीचे शाम के वक्त अगर आप नौकरी रोजगार में दिक्कत है तो नौ दीपक जलाइए और ये दीपक सरसों के तेल का होगा। आप चाहें तो एक ही दीपक में नौ बाती रखकर भी जला सकते हैं। अगर दो चार दाने काले तिल के या काली उड़द के डाल दें तो सर्वोत्तम होगा। फिर वहीं पीपल के वृक्ष के नीचे बैठकर ओम शं शनैश्चराय नमः का जप करें और बाद में किसी निर्धन को एक सिक्के का दान करें तो आपके लिए अच्छा होगा। अगर आपके घर में शमी का वृक्ष है तो अच्छी बात है, नहीं है तो पास में जहाँ है वहीं पर जाकर एक दीपक जरूर जलाइएगा, क्योंकि शनिदेव को सबसे प्रिय होता है शमी का वृक्ष और शनिदेव की कृपा होती है। वैसे शमी के वृक्ष में भी दीपक जलाने के समय दो चार दाने काले तिल डालकर ही जलाइएगा तो घर का वास्तु दोष भी दूर हो जाएगा और पितृ दोष भी शांत हो जाएगा। चूँकि शनिचरी अमावस्या के दिन काली वस्तु का विशेष विधान है, तो अगर आपको लगे जीवन में कष्ट बढ़ गया है तो एक काला रंग का कपड़ा ले लें, उसमें थोड़ी सी काला तिल या काली उड़द, कुछ सिक्के रखकर आप अपने सर से तीन बार उल्टा वार कर दान कर दें या कहीं पास के मंदिर में रख दें, पीपल के वृक्ष के नीचे रख दें तो शनि ग्रह के बुरे प्रभाव से छुटकारा मिल जाता है। इस दिन कुछ ऐसे कार्य हैं जो नहीं करना चाहिए। क्योंकि शनिचरी अमावस्या है तो मांस मदिरा का सेवन बिल्कुल भी ना करें। तामसिक वस्तुओं से दूरी बनाकर रखें तो बढ़िया है। शास्त्रों में बताया गया है कि चौदस अमावस्या प्रतिपदा को मानसिक और शारीरिक दोनों ही पवित्रता का विशेष ध्यान रखना चाहिए और शनिचरी अमावस्या के दिन जितना ज़्यादा पवित्र रहेंगे उतना ही अच्छा है, ब्रह्मचर्य का पालन करें। शनिचरी अमावस्या के दिन अगर गरीब मजदूर या लाचार व्यक्ति का अपमान करते हैं तो फिर जीवन में परेशानी बढ़ जाती है। अब एक छोटा सा प्रयोग, अगर आपको नौकरी रोजगार में ज़्यादा परेशानी हो, आपको समस्या हो, आपको लग रहा है कि जीवन में धन की बहुत परेशानी है, तब ऐसे में एक फिटकरी का टुकड़ा ले लें। अब पीपल के वृक्ष के पास पान के पत्ते पर फिटकरी का टुकड़ा, एक चुटकी उस पर सिंदूर रख कर जाएं और वहीं पर मिट्टी में दबाकर अपनी मन्नत कहें और बिना पीछे मुड़े घर आ जाएं तो धन की मुश्किलें दूर हो जाती है। अगर आपके घर के आसपास शनिदेव की शिला हो तो सरसों का तेल जरूर अर्पित कीजिएगा और साथ ही अगर काला तिल और काले वस्त्र का भी दान कर सकें, कुछ सिक्के रखकर तो जरूर करें। याद रखिए, आप नोट का दान नहीं कर सकते, जब भी करना हो सिक्के का ही दान करें। जो कारोबारी हैं, जो व्यापारी हैं, आप चाहते हैं कि आपका व्यापार खूब उन्नति करे तो ऐसे में शनिदेव को आप काला तिल अर्पित करें, ओम संग शनिचराय नमः का जप करें तो उत्तम रहेगा। इस शनिचरी अमावस्या के दिन एक छोटा सा प्रयोग किया जाता है। अगर आप व्यापारी हैं, आप चाहते हैं कि आपके स्टाफ, आपके सेवक, आपके नौकर टिकें, आपको धोखा ना दे, ईमानदारी से कार्य करें, तो एक छोटा सा काम करें। काले कपड़े में एक मुट्ठी काला तिल बांधकर आप अपने व्यापार स्थल पर कहीं भी छिपा कर रख दें। आपके स्टाफ या आपके सेवक आपको धोखा नहीं देंगे, ईमानदारी से काम करेंगे। तो ये छोटे-छोटे प्रयोग हैं, आप जरूर करें, आपके जीवन में जो कष्ट हैं वो समाप्त हो जाएंगे। वैसे अगर शारीरिक बाधा हो तब एक सिक्का अपने तकिए के नीचे रखकर सो जाएं। अगले दिन सर से तीन बार उल्टा वार कर कहीं भी पास के मंदिर में जाकर रखाएं तो इससे आपके शारीरिक पीड़ाओं से मुक्ति मिलती है और आपका स्वास्थ्य अच्छा हो जाता है, जीवन में उमंग रहता है। फिलहाल हम आपसे विदा लेते हैं। हर हर महादेव, फिर मिलेंगे। धन्यवाद।